नमस्कार, stock market investment course के नेक्स्ट वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के मैं इस वीडियो में आप लोगों को फाइनेंशियल स्टेटमेंट, annual report और quarterly रिजल्ट के बारे में बताने वाला हूं। क्या होता है यह, इससे क्या पता चलता है, अगर हमें देखना है तो हम कैसे देख सकते हैं और आखिर इसमें हमें क्या-क्या देखना होता है, सब कुछ बताने वाला हूं इस वीडियो में। वीडियो होने वाला है कमाल का, वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक। चलिए अब हम इस वीडियो को करते हैं इसे स्टार्ट। मैं हूं आपका दोस्त Mangesh Kumar और स्वागत है आप सभी लोगों का Mangesh Kumar 2.0 चैनल के एक नए वीडियो में। तो चलिए इस वीडियो को देख लेते हैं। और दोस्तों यह हमारे stock market investment course का तैंतालीसवां वीडियो है, एडवांस लेवल का इक्कीसवां वीडियो है। पिछले सारे वीडियो को अगर आप बिल्कुल फ्री में देखना चाहते हैं तो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख सकते हैं। अब दोस्तों हम अपने वीडियो के टॉपिक के ऊपर आते हैं। तो इन तीनों को मैं आपको समझाऊं इससे पहले मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। इस एग्जाम्पल को आप सबसे पहले समझिए और उसके बाद दोस्तों इस एग्जाम्पल को आप समझ लीजिएगा तो यह भी आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए अब हम स्टार्ट कर लेते हैं। मान के चलिए मुझे आज कुछ पैसे इन्वेस्ट करना है stock market में। तो दोस्तों हम सबसे पहले कंपनी को डिसाइड करेंगे कि हमें किस कंपनी में इन्वेस्ट करना है। इसके लिए हम उस कंपनी का फंडामेंटल देखेंगे, कंपनी का बिजनेस कैसे चल रहा है यह देखेंगे और कंपनी का रिजल्ट कैसे आया है यह सब कुछ देखेंगे। सब कुछ देखने के बाद हम उस कंपनी के अंदर इन्वेस्ट कर देते हैं। कंपनी का फंडामेंटल सही रहता है, सब कुछ सही रहता है, हम उस कंपनी के अंदर इन्वेस्ट कर देते हैं। साल भर छः महीने काफ़ी अच्छा वो कंपनी हमें रिटर्न बना के देती है। अब दोस्तों अचानक से उस कंपनी का शेयर प्राइस नीचे की तरफ गिरने लगता है, तो अब हमें हो जाता है टेंशन कि भैया क्यों गिर रहा है। या ऐसा होता है कि हम ध्यान नहीं देते हैं तो शेयर प्राइस इतना ज़्यादा गिर जाता है कि जो हम इन्वेस्ट किए रहते हैं वह भी हमारा पैसा डूब जाता है। तो यहाँ पर क्या हुआ होगा यह सबसे ज़्यादा जरूरी है समझना। यहाँ पर यही हो सकता है कि कंपनी का फंडामेंटल खराब हो गया होगा। कंपनी का क्या हुआ होगा कि कंपनी का बिजनेस सही से नहीं चला होगा, कंपनी लॉस में चली गई होगी, कंपनी का फंडामेंटल खराब हो गया होगा, जिसके वजह से उसका शेयर प्राइस गिरने लगा होगा और हमारा भैया पैसा डूब जाएगा। तो हमें समय समय पे कंपनी को ट्रैक करना होता है, जिससे कि हम कंपनी में यहाँ पर देखते रहें कि कंपनी का बिजनेस सही से चल रहा है ना। अगर कंपनी का बिजनेस सही से चल रहा है तब तो ठीक है, अगर सही से नहीं चल रहा है तो क्यों नहीं चल रहा है, अगर सही से नहीं चल रहा है तो भैया वहां से हमें अपना पैसा निकाल लेना है, नहीं तो हमारा पैसा डूब जाएगा। तो दोस्तों यही सब कुछ हमें इसके अंदर पता चलता है। जरूरी नहीं है कि हमेशा कंपनी का फंडामेंटल सही रहेगा, सही भी रह सकता है, आगे चल के खराब भी हो सकता है। तो खराब हो और दोस्तों हमारा पैसा डूबे इससे पहले ही हमें पैसे को निकाल लेना है। और दोस्तों यही जो ट्रैक किया जाता है कंपनी किस तरीके से परफॉर्म कर रही है, यह हम उस कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जाके देख सकते हैं। और कंपनी साल में एक बार उसका बिजनेस किस तरीके से ग्रो किया है वह हमें annual report के अंदर बताती है। अब दोस्तों होता क्या है कि जो annual report होता है, annual report में क्या होता है यह सबसे पहले समझ लीजिए। annual report में यही होता है कि कंपनी का बिजनेस साल भर में किस तरीके से चला है, कंपनी को कितना का सेल हुआ है, कितना का ग्रोथ हुआ है, कितना का प्रॉफिट हुआ है और प्रॉफिट मार्जिन कितना रहा है। कंपनी के कुल बिजनेस के बारे में हमें annual report के अंदर बताया जाता है कि कंपनी का बिजनेस किस तरीके से चला है। इस साल जितना भी हुआ होगा कंपनी के साथ, जो भी हुआ होगा वो सब कुछ अगले साल के मार्च महीने में, मार्च में आता है annual report, तो मार्च महीना में हमें annual report मिलेगा। जैसे कि अभी चल रहा है 2024, 2024 चल रहा है, तो भैया 2023 में जिस तरीके से कंपनी का बिजनेस चला है तो 2024 के मार्च महीना में हमें annual report मिलेगा और इसमें हम देख सकते हैं कि 2023 में कंपनी का बिजनेस किस तरीके से चला है। तो यह साल में एक बार आता है। अब दोस्तों मान के चलिए मार्च में आएगा annual report, मार्च में आएगा annual report. अब मार्च में annual report आता है और दोस्तों हम यहाँ पर देख लिए कि भैया मार्च में annual report आया, कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छा तरीके से ग्रो किया, कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छा तरीके से चला। तो यह जो डाटा मिला हमें कब का मिला, 2023 का, 2023 का हमें डाटा मिला। अब दोस्तों मान के चलिए मुझे 2024 के सितंबर महीना में इन्वेस्ट करना है, अक्टूबर महीना में इन्वेस्ट करना है, तो अगर हम इस डेटा के अनुसार इन्वेस्ट करें तो यह तो डेटा काफ़ी पुराना हो जाएगा। अब दोस्तों साल भर में एक बार आया, तो दोस्तों इसी समस्या का समाधान करने के लिए कंपनी quarterly रिजल्ट निकालती है। हर तीन महीना में कंपनी quarterly रिजल्ट देती है। साल में बारह महीना होता है, तो दोस्तों बारह महीना होता है तो बारह महीने में चार बार quarterly रिजल्ट आता है और चार बार कंपनी बताती है कि उनका बिजनेस किस तरीके से चला है। और दोस्तों पूरे साल का, जैसे कि बारह महीने के पूरे साल का जो भी उनका बिजनेस चला होगा, अब दोस्तों वह annual report में भी बता देगी। तो यही होता है भैया annual report और quarterly रिजल्ट या रिपोर्ट भी आप बोल सकते हैं। ये सब कुछ हम कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर देखते हैं, तो इसीलिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैं लिख दिया हूँ। देखिए फाइनेंशियल ईयर कितना दिन का होता है, बारह महीने का। दोस्तों यह स्टार्ट कब होता है, यह स्टार्ट होता है एक अप्रैल से। फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल से स्टार्ट होता है और इकतीस मार्च तक चलता है। एक साल पूरा हो जाएगा तो एक साल का यह फाइनेंशियल ईयर हो जाएगा। बारह महीने का फाइनेंशियल ईयर होता है। इसमें चार क्वार्टर बन जाता है और तीन महीना में रिजल्ट आता है, तो तीन चौका बारह, चार क्वार्टर में बढ़ जाएगा और बारह महीने में यह निकल जाएगा। पहला जो क्वार्टर होता है ना, quarterly रिजल्ट, जो पहला quarterly रिजल्ट कंपनी का आता है वह अप्रैल से जून का आता है। जैसे कि अप्रैल, मई और जून, तीन महीना हो जा रहा है, तो पहला क्वार्टर अप्रैल से जून, उसके बाद दूसरा क्वार्टर जून, तो जून का तो आ ही गया, तो जुलाई, अगस्त और सितंबर, तीन महीना हो रहा है तो जुलाई से सितंबर, उसके बाद सितंबर तक आ गया तो अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, तो वह हो जाएगा हमारा तीसरा क्वार्टर। और उसके बाद दिसंबर ख़त्म तो जनवरी, फरवरी और मार्च, तो ये हो जाएगा हमारा चौथा क्वार्टर। तो कुल मिला के चार क्वार्टर हो जाएगा, हर तीन महीने पे पहला quarterly रिजल्ट आता है। तो यह भी आपको समझ में आ गया। तो भैया यह भी आपको पता चल गया। और मार्च में आता है annual report, तो यह भी आपको पता चल गया। तो यह तो आपको समझ में आ गया कि annual report क्या होता है। annual report का मतलब यह होता है कि पूरे एक साल में कंपनी का बिजनेस किस तरीके से चला है, वह सब कुछ हमें कंपनी एक रिपोर्ट में बताती है, तो उसको annual report बोला जाता है। और यह मार्च में आता है और पूरे एक साल का annual report में दिखाया जाता है। वहीं अगर हम quarterly रिजल्ट की बात करें, quarterly report की बात करें या क्वार्टर रिपोर्ट की बात करें, तो यह भैया हर तीन महीने पे आता है, तो यह होता है हमारा यह। लेकिन यह सब कुछ हम देखेंगे कहाँ से, तो इसका सिंपल सा तरीका है, आप आसानी से देख सकते हैं। इसके लिए आप चाहें तो अपने लैपटॉप पीसी से भी देख सकते हैं, आप चाहें तो भैया अपने मोबाइल से भी देख सकते हैं, दोनों से देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। इसके लिए आप गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कीजिए, यहाँ पर सर्च लिस्ट पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर स्क्रीनर डॉट इन लिख के आप सर्च कर दीजिए। उसके बाद भैया आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। मैं डाटा ऑफ करके रखा हूँ इसलिए भैया यहाँ पर नहीं खुला, तो इस तरीके से आ जाएगा। सबसे पहले तो यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको तीन बिंदु दिखाई देगा, तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर कंपनी का नाम आपको सर्च करने के लिए आ रहा है, तो इस पर आप क्लिक कीजिए। और उसके बाद हमें मान के चलिए रिलायंस इंडस्ट्री, जो काफ़ी बड़ी कंपनी है, तो रिलायंस इंडस्ट्री क्या देखना है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे रिलायंस इंडस्ट्री और इस पर क्लिक करेंगे, भैया यहाँ पर खुल के आ जाएगा। अब हमें देखना है तो हम चाहें तो भैया यहाँ पर अलग से हमें क्वार्टर, क्वार्टर का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर भी हम क्लिक कर सकते हैं। नहीं तो दोस्तों यहाँ पर हम नीचे की तरफ जाएंगे ना, इस तरीके से नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर देखिए quarterly रिजल्ट दिखाई दे रहा है और यहाँ पर आके हम सब कुछ देख सकते हैं। अब हमें क्या-क्या देखना है यह सब कुछ बताता हूँ। अगर दोस्तों यहाँ से आप चाहते हैं देखना तो देख सकते हैं, नहीं तो एक और तरीका है कि आप सिंपली गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कीजिए। जैसे कि मैं गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करता हूँ, कई बार क्या होता है कि स्क्रीनर का वेबसाइट काम नहीं करता है, तो उस समय कहाँ से आप पता कीजिए। तो इसके लिए आप गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कीजिए, सर्च लिस्ट पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर लिखिए, आपको सिंपल सा लिखना है, मैं पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पर और उसके बाद आपको बताने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर लिखिए क्वार्टर रिजल्ट या quarterly रिजल्ट भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद कंपनी का नाम, जैसे कि मैं रिलायंस इंडस्ट्री लिख देता हूँ और उसके बाद आपको लिखना है इन्वेस्टर रिलेशन, इन्वेस्टर रिलेशन लिख देना है। रिलेशन यहाँ पर लिख भी दिया हूँ कि इस तरीके से चेक किया जाता है। यह लिख के आप जैसे ही सर्च कीजिएगा भैया सबसे ऊपर जो भी आपको मिल जाएगा जो भी वेबसाइट, उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो सब कुछ देख सकते हैं, जैसे कि कंपनी का हाईलाइट्स क्या रहा, फाइनेंशियल रिपोर्ट आपको आ जाता है। यहाँ पर आते हैं तो कंपनी का किस तरीक़ा से क्वार्टर थ्री का रिजल्ट रहा, यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वार्टर थ्री का रिजल्ट मतलब यह वाला रिजल्ट, ठीक है, यहाँ पर लिख भी दिया हूँ, तो यह आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आते हैं तो कंपनी का annual report अगर आपको देखना है तो वह देख सकते हैं, quarterly report देखना है तो वह देख सकते हैं, और भी काफ़ी डेटा यहाँ पर आपको मिल जाता है। कब का आपको देखना है वह सब कुछ आप देख सकते हैं। अब यह तो आपको हम बता दिए कि किस तरीके से देखना है, लेकिन क्या क्या देखना है यह अभी बताता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप आके यह सब कुछ देख सकते हैं। तो भैया यह तो आपको पता चल गया कि आखिर किस तरीके से देखा जाता है, तो यह तो आपको पता चल गया। लेकिन जो क्वार्टर रिपोर्ट होता है या quarterly रिजल्ट होता है तो यह दो टाइप का होता है, दो टाइप का होता है। पहला तो हो जाएगा स्टैंडर्ड लोन और दूसरा हो जाएगा कंसोलिडेटेड, कंसोलिडेटेड। तो अब दोस्तों यह दोनों क्या है यह समझना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। इससे मैं सबसे पहले रिलायंस इंडस्ट्री का ही एग्जाम्पल लेके बताता हूँ और उसके बाद अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो आगे की हम प्रक्रिया के ऊपर चलेंगे। यहाँ पर हम एग्जाम्पल के तौर पे बात करें तो रिलायंस इंडस्ट्री यह कंपनी है, यहाँ पर समझा रहा हूँ, समझिए, एग्जाम्पल के तौर पे मैं समझा रहा हूँ। रिलायंस इंडस्ट्री कंपनी है, तो रिलायंस इंडस्ट्री का मेन बिजनेस क्या है? मेन बिजनेस है तेल का और केमिकल का। तो इनका जो मेन बिजनेस है ना वह है तेल का और केमिकल का, ऑयल एंड केमिकल। तो दोस्तों यह जो ऑयल एंड केमिकल का इनका बिजनेस है, तो यह सिर्फ अगर आपको देखना है रिलायंस इंडस्ट्री का सिर्फ तेल का बिजनेस और केमिकल का बिजनेस किस तरीके से गया, तो हम जो कि रिलायंस इंडस्ट्री के स्टैंडर्ड लोन में देख सकते हैं। वहीं अगर हमें देखना होगा रिलायंस इंडस्ट्री के जितने सारे बिजनेस है, कुल टोटल बिजनेस को, जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्री का जियो का भी बिजनेस है, साथ ही साथ रिटेल का भी बिजनेस है, साथ ही साथ मीडिया का भी बिजनेस है, साथ ही साथ क्लोथिंग का भी बिजनेस है, कुल मिला के और भी काफ़ी सारा बिजनेस है। तो रिलायंस इंडस्ट्री के सारे बिजनेस को अगर आपको देखना है तो वह दोस्तों आप कंसोलिडेटेड में आप देख सकते हैं। देखिए कि दोस्तों हम एक तरीके से कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं तो कंपनी के पूरे बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं, तो आपको हमेशा से कंसोलिडेटेड को ही देखना है और यही देखने की भी मैं आपको प्रक्रिया दिखाऊंगा। अगर आप चाहते हैं तो यह वाला भी देख सकते हैं। तो मेन बिजनेस जो हाईलाइट होता है उसी को दिखाया जाता है इसमें। अगर दोस्तों यह वाला आपको अगर अच्छा तरीके से समझ में नहीं आया होगा तो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ फिर से, जिससे कि आपको आसानी से समझ में आ जाए। मान के चलिए एक कंपनी है जो कि गाड़ी बनाती है, जो कि कार बनाती है, ठीक है, कार बनाती है। अब ये कार बनाती है तो यह एक कंपनी है, ठीक है, कंपनी है, यह कंपनी है जो कि कार बनाती है। तो कार बना रही है तो इनका जो मेन बिजनेस क्या होगा, कार का बिजनेस हो जाएगा। यह जो कंपनी है सी ओ एम, यहाँ पर कंपनी लिख देता हूँ, तो इनका मेन बिजनेस कार का हो जाएगा। तो इनका मेन बिजनेस का जो यह कार वाला रिजल्ट होगा ना, वह स्टैंडर्ड लोन में दिखाई देगा, ठीक है, यह सिर्फ कार वाला बिजनेस दिखाई देगा। अब दोस्तों ये जो कंपनी है यह कार बना रही है, तो कार में भैया लगता है टायर। तो ये कंपनी कुछ दिन के बाद क्या करती है कि एक टायर बनाने वाली कंपनी होती है, उस कंपनी को खरीद लेती है, जो कि T Y E R E tyre, tyre बनाने वाली जो कंपनी होती है इसे कंपनी खरीद लेती है। और साथ ही साथ जो कार में सीट लगता है तो सीट बनाने वाली, सीट बनाने वाली जो कंपनी होती है इसको भी यह कंपनी खरीद लेती है, यानी कि एक्वायर कर लेती है। तो यह जो कंपनी को खरीदी है इसको हम सब्सिडरी कंपनी कहते हैं। तो यह सब्सिडरी कंपनी हो जाएगी और इसका मेन जो होगा वह यह हो जाएगा। तो अगर हम इस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो भैया सिर्फ कार को ही देख के हम थोड़ा इन्वेस्ट कर रहे हैं, इसका कुल टोटल जो बिजनेस है सबको देख के ना हम इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो दोस्तों यह जो कार वाला सिर्फ बिजनेस होगा ना, यह दिखाई देगा स्टैंडर्ड लोन में, और यह कार वाला भी बिजनेस और यह टायर वाला भी बिजनेस, सीट वाला भी बिजनेस, कुल टोटल जो कंपनी का बिजनेस होगा इसका रिजल्ट कैसा आया यह हमें कंसोलिडेटेड में दिखाई देगा। तो हम और आप जो भी इन्वेस्टर हैं तो ये दो नंबर वाले को ही पकड़ के इन्वेस्ट किया जाता है, इसी को देख के रिजल्ट निकाला जाता है। तो यह तो भैया आपको पता चल गया, तो यह तो आपको पता चल गया। तो अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि आखिर क्वार्टरली जो रिजल्ट आता है इसमें क्या-क्या होता है, क्या-क्या आता है। तो दोस्तों इसे मैं आपको समझाने के लिए वहाँ पर लिख दिया हूँ और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर quarterly रिजल्ट में पाँच की सेगमेंट को देखा जाता है, यानी कि पाँच सेगमेंट को देखा जाता है, पाँच सेगमेंट यहाँ पर आ जाता है। सबसे पहला तो है भैया प्रेस रिलीज। प्रेस रिलीज में होता क्या है कि जो कंपनी है ना ये अपने की हाईलाइट्स को दिखाती है। कंपनी जो अच्छा अच्छा काम की है उसको दिखाएगी प्रेस रिलीज में। कंपनी प्रेस रिलीज में अपने सेल ग्रोथ को दिखाती है, अपने प्रॉफिट ग्रोथ को दिखाती है, जो कंपनी का मार्जिन एक्सपेंस कैसा रहा, बढ़िया रहा तो वह दिखाएगी। और इसी को भैया आईटी सेक्टर में जो कि फैक्ट शीट भी बोला जाता है। तो एक तरीका से कंपनी का जो की हाईलाइट्स रहता है, बढ़िया बढ़िया जो कंपनी के साथ हुआ है वह भैया प्रेस रिलीज में बताती है। और दोस्तों जानकारी के लिए मैं आपको एक बात बता दूं, यूट्यूब पर या बड़े-बड़े बिजनेस चैनल पे जो आप न्यूज़ देखते हैं कि कंपनी का इस तरीके से बिजनेस ग्रो हुआ है या कंपनी का रिलीज हुआ जो कि रिजल्ट आया है, यह सब कुछ प्रेस रिलीज से ही लिया जाता है और उसके बाद आपको बताया जाता है। तो आप चाहते हैं तो इस तरीके से आके कंपनी के प्रेस रिलीज को देख सकते हैं। कैसे देखना है यह बताऊंगा, थोड़ी देर और सब्र कीजिए, वीडियो में बने रहिए। तो पहला तो सेगमेंट यह हो जाएगा। दूसरा भैया यहाँ पर आ जाता है कंपनी का, जो कि कहाँ गया भाई, हम लिख के रखे हैं ना, जो कि यहाँ पर लिख दिया हूँ इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन, जो कि यहाँ पर लिख दिया हूँ। इसमें क्या होता है कि कंपनी जो होती है यह अपने जो कि performance को, यानी कि कंपनी का बिजनेस performance कैसा रहा है, इसको बताती है, दिखाती है। तो दोस्तों यही होता है इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन। तो यह भी आपको पता चल गया। तो अब दोस्तों इसमें क्या हो जाता है, तो बिजनेस performance को दिखाती है, तो कंपनी का जो बिजनेस चला है, तो कंपनी का सेल एंड प्रॉफिट कैसा रहा है, बिजनेस ग्रोथ कैसा रहा है, फ्यूचर यानी कि कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ का क्या प्रोस्पेक्ट है, यानी कि कैसा होने वाला है, यह भैया बताती है कंपनी। उसके बाद कंपनी के अपॉर्चुनिटी को बताती है कंपनी कि किस तरीके से उनका रहने वाला है। उसके बाद कंपनी कोई अपना नया प्रोडक्ट लॉन्च करने वाली है तो वह बताती है, कंपनी के सर्विस के बारे में बताती है। तो यह सब कुछ जो कि आ जाता है इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन के अंदर। तो यह तो आपको पता चल गया, तो दूसरा भी आपको पता चल गया। अब आते हैं भैया तीसरे के ऊपर। तीसरा में क्या होता है कि तीसरे को कई बार हम सभी लोग अर्निंग कॉल भी बोल देते हैं और इसी को कई बार लोग कॉन कॉल भी बोलते हैं। तो यह भी दोनों का मतलब सेम होता है। इसमें कंपनी क्या करती है कि अपने मैनेजमेंट के साथ जो कि बैठ के अपने शेयर होल्डर के साथ डिस्कस करती है और शेयर होल्डर के जो सम, जो कि सवाल होता है, इन सब सवालों के जवाब देती है और अपने फ्यूचर ग्रोथ के बारे में बताती है। तो यही भैया होता है अर्निंग कॉल में। तो यह तो आपको पता चल गया, तो तीसरा भी आपका क्लियर हो गया। अब आते हैं हम अपने चौथे के ऊपर। चौथा है शेयर होल्डिंग पैटर्न। दोस्तों इसमें क्या होता है कि कंपनी अपने जो कि quarterly रिजल्ट में अपने प्रमोटर होल्डिंग को बताती है कि प्रमोटर होल्डिंग कम हो रहा है, बढ़ रहा है। अगर कंपनी का प्रमोटर होल्डिंग, प्रमोटर होल्डिंग का मतलब होता है कंपनी के मालिक जो उस कंपनी में अपना हिस्सा रखे हैं, वो अगर अपनी हिस्सेदारी को बेच रहे हैं तो वो खतरनाक हो सकता है। अगर बढ़ा रहे हैं तो भी ठीक है, अगर उस लेवल पे चल रहा है तब भी ठीक है, अगर बेच रहे हैं तो कुछ खतरा हो सकता है। तो यही भैया शेयर होल्डिंग पैटर्न से हमें पता चलता है। तो चौथा भी क्लियर। उसके बाद आ जाता है यहाँ पर मैनेजमेंट कमेंट्री। भैया यह भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी तो तीसरा वाला होता है, लेकिन यह भी ज़रूरी होता है। इसमें क्या होता है कि कंपनी अपने मैनेजमेंट के साथ बैठ के कंपनी के अगले क्वार्टरली जो performance आने वाला है, कंपनी का अगला जो रिजल्ट आएगा उसके performance के बारे में बताती है, जो कि यह भी ज़रूरी होता है। तो यह भैया यह इसके अंदर आ जाता है। तो यह तो आपको सब कुछ पता चल गया। अब दोस्तों हम आपको यह बताते हैं कि आखिर हमें quarterly रिजल्ट में देखना है। annual report तो भैया साल में एक बार आता है तो इसको तो छोड़ ही दीजिए। quarterly रिजल्ट को अगर हमें देखना है, annual report को भी ऐसे ही आप देख सकते हैं। अगर देखना चाहते हैं तो दोनों भैया आप एक तरीके से देख सकते हैं, कोई दिक्कत होने वाला ही नहीं है। जो इसमें देखा जाता है वही annual report में भी देखा जाता है। तो quarterly रिजल्ट में अब हमें क्या देखना है और कैसे देखना है यह सब कुछ मैं आपको बताता हूँ। तो थोड़ा हम इसको मिटा दें और फिर से लिखते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आखिर quarterly रिजल्ट में हमें क्या-क्या देखना होता है, क्या-क्या देखा जाता है। तो इसके लिए दोस्तों मैं क्या करता हूं कि यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन कर लेता हूं और आपको दिखाने की कोशिश करता हूं। तो सबसे पहले तो आप अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ जाइए, लैपटॉप पीसी के स्क्रीन पर आ जाइए, गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कीजिए। उसके बाद यहाँ पर सर्च लिस्ट पे क्लिक करके स्क्रीनर डॉट इन लिख के आपको सर्च कर देना है। जिस भी कंपनी का आप देखना चाहते हैं उस कंपनी का आपको नाम सर्च करना है। जैसे कि मैं रिलायंस इंडस्ट्री का देखना चाहता हूं तो इस पर क्लिक कर देता हूं। भैया यहाँ पर हमारे सामने खुल के आ जाता है। अब दोस्तों हमें करना क्या है कि यहाँ पर क्वार्टर वाला जो ऑप्शन हमें दिखाई देगा, देखिए यहाँ पर क्वार्टर वाला जो ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है क्वार्टर्स, तो इस पर हमें क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद भैया इसी पेज पे हमें आ जाते हैं हम लोग, जो कि आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर देखिए मैं लिख दिया हूँ नंबर वन पे आपको देखना है सेल ग्रोथ। कंपनी का सेल ग्रोथ बढ़ना चाहिए। सेल्स ग्रोथ अगर नहीं बढ़ेगा तो दिक्कत हो जाएगा। कंपनी बिजनेस काहे के लिए कर रही है भाई? कमाने के लिए। वो कमाएगी कहाँ से जब उसका सेल होगा? तो सेल तो बढ़ना चाहिए ना। तो वो आपको देखना है। तो वह यहाँ पर आप देख सकते हैं यह वाला सेल हो गया और यहाँ पर कितना का कब सेल हुआ है वो आप देख सकते हैं। जैसे कि तेरह, सोलह, अठारह इस तरीके से बढ़ रहा है। तो यहाँ पर इसके केस में बढ़ रहा है। तो दोस्तों आप आगे देख सकते हैं। अभी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो कि थोड़ा बहुत गड़बड़ चल रहा है, लेकिन तब भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो सेल ग्रोथ आपको देख लेना है। और दोस्तों एक चीज़ और आप ध्यान देखिएगा कि सेल ग्रोथ देखने के बाद आपको प्रॉफिट ग्रोथ भी आपको देख लेना है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जैसे कि हम लोग सेल ग्रोथ देखें तो सेल ग्रोथ को ही टॉप लाइन ग्रोथ भी बोला जाता है। तो कोई अगर आपसे बोले कि टॉप लाइन ग्रोथ देखने के लिए तो सेल ग्रोथ ही देख के बताइएगा। तो यह हो गया क्लियर। उसके बाद दोस्तों आपको प्रॉफिट ग्रोथ देखना है, तो यह प्रॉफिट ग्रोथ के नाम से आपको नहीं मिलेगा, ये नेट प्रॉफिट के नाम से आपको दिखाई देगा। चलिए यह अभी देखने की कोशिश करते हैं, कहाँ गया भाई, यहाँ पे आ जा। तो नेट प्रॉफिट कहाँ गया, net profit, net profit, net profit यहाँ पे आए। देखिए थोड़ा नीचे की तरफ और आएंगे, यहाँ पर देखिए ये रहा नेट प्रॉफिट। और दोस्तों यह अभी हम चाहे तो इस तरीके से आके पूरा का पूरा देख सकते हैं। तो नेट प्रॉफिट आपको देख लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको देखना है कंपनी का OPS, यानी कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, कंपनी का सेल बढ़ा, प्रॉफिट हुआ, तो प्रॉफिट कितना मार्जिन रहा, जैसे कि सामान बेची तो उसको जो फ़ायदा हुआ उसमें से कंपनी को कितना बचा, कितना का मार्जिन उसे मिला, तो वो भैया आपको देखना है ओपीएम। यह भी यहीं पे आपको मिल जाएगा। कहाँ है भाई ओपीएम, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ओपीएम यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, थोड़ा जूम करके दिखा दूँ, यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और वैसे ही इस साइड में आके आप देख सकते हैं तो कितना का ओपीएम चल रहा है यह भी आप देख सकते हैं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। देखिए जिस भी कंपनी का जो कि ओपीएम जितना ज़्यादा हो उतना ही हमारे लिए सही है, जितना ज़्यादा मार्जिन रहेगा उतना ही हमारे लिए सही रहेगा। तो दोस्तों उस सेक्टर की और भी कंपनियां होगी उससे कंपेयर करके देखिए, जिसका भी ज़्यादा हो वो आपके लिए बेस्ट है। तो यह तो आपको पता चल गया क्वालिटी ऑफ अर्निंग यानी कि ओपीएम, यह आपको देखना है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप यहां पर आते हैं तो ये सब कुछ आप देख सकते हैं। तो यहां पर कुछ डेटा मिल जा रहा है, नहीं तो रो पीडीएफ का ऑप्शन आपको मिल रहा है, तो जिसका भी देखना है, जॉब का भी आपको देखना है, तो सिंपली यहाँ पर इस पीडीएफ वाले पर क्लिक कीजिएगा ना, तो पूरा पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ में जाके आप पूरा का पूरा सब कुछ देख सकते हैं quarterly रिजल्ट का। तो यह आपको पता चल गया। अब यह देख लिए, उसके बाद दोस्तों अदर इनकम भी आपको देखना है। अदर इनकम का मतलब होता है कि कंपनी जो है वो अपना कई बार लैंड बेच देती है, उनका जो ज़मीन है उसे बेच देती है, अपना प्लांट बेच देती है, अपना मशीन बेच देती है। तो ये बेचेगी तो भैया कंपनी के पास पैसा आएगा, तो हमें तो दिखाई देगा कि भैया कंपनी के पास पैसा आया है, लेकिन यह आया हुआ पैसा क्या उसके बिजनेस करने से आया है? नहीं आया है, उसके बेचने से के वजह से आया है। तो भैया कभी भी कंपनी का आप एनालिसिस कीजिए तो यह वाला अदर इनकम को आप छोड़िए, इसको छोड़ने के बाद ही आपको सब कुछ देखना है। अगर दो कुल टोटल देखना है तो अदर इनकम को आप घटा दीजिएगा, उसके बाद ही आपको यहाँ पर अपना रिजल्ट देखना है और उसके बाद अपना एनालिसिस करना है। यह भी बताऊंगा, अभी दो तीन वीडियो आएगा इस टॉपिक पे, तो उसमें सब कुछ मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। तो यह आपको देख लेना है। उसके बाद सेगमेंटल रेवेन्यू ब्रेकअप, जिसे ज्योग्राफिकल ब्रेकअप भी कहते हैं, तो यह भी देखना है। अब इसमें भैया क्या आता है, तो इसमें यह होता है कि जो कंपनी है उनका जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है, यानी कि कंपनी जो जो सामान बना रही है तो उनका जो प्रोडक्ट का पोर्टफोलियो है, जो जो सामान बना रही है, तो इन पोर्टफोलियो में से क्या-क्या आता है, यानी कि कंपनी क्या-क्या सामान बनाती है और जो सामान बनाती है उससे कितना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, सभी से अलग-अलग रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, यह भी आपको देखना ज़रूरी है। उसके बाद एनालिस्ट, अ, जो कि एस्टिमेट भी आपको देख लेना है। यह अब एनालिस्ट एस्टिमेट क्या होता है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, बहुत सारी जो कि ब्रोकिंग कंपनियां होती हैं, ब्रोकिंग कंपनी होती है, जैसे कि हम लोगों का ब्रोकर हो गया, तो वो लोग अपना जो कि एनालिस्ट बैठा के रखते हैं। वह लोग कंपनी के जो कि क्वार्टरली रिजल्ट आने से पहले ही वो अपना अंदाज़ा लगा लेते हैं कि इस बार कंपनी का परफॉर्मेंस ऐसा आने वाला है। अगर उनके सोच से भी बढ़िया कंपनी का क्वार्टरली रिपोर्ट आ जाता है, क्वार्टरली रिजल्ट आ जाता है, बढ़िया परफॉर्मेंस आ जाता है, तो ऑटोमेटिक उस कंपनी का शेयर प्राइस में बहुत ज़्यादा तेज़ी आ जाएगा, बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने के लिए मिलता है। क्योंकि जो एनालिस्ट है उनके भी सोच से बेहतर रिजल्ट आया, अब उनके सोच से भी बेहतर रिजल्ट आया तो वो तो इन्वेस्ट करेंगे ही, और भैया रिजल्ट आ जाने के बाद सबको पता चल जाएगा तो सभी लोग इन्वेस्ट करेंगे, जिसके वजह से कंपनी के शेयर का डिमांड बढ़ेगा, और डिमांड बढ़ेगा तो भैया जाहिर सी बात है कि शेयर प्राइस बढ़ेगा, और शेयर प्राइस बढ़ना ही तो सभी लोग चाहते हैं, तो यह हो जाता है। तो यह भी आपको देख के ही चलना है। उसके बाद दोस्तों आखिरी यह भी आपको देखना है कि बहुत सारी ऐसी कंपनियां होती है जो कि अपना विदेश में भी बिजनेस करती है। अब वो भैया विदेश में अपना बिजनेस कर रही है तो कई बार क्या होता है कि विदेश में कुछ गड़बड़ी चलने लगता है। जैसे कि जिस देश में उनका बिजनेस चल रहा है उस देश का लड़ाई किसी और देश से लग गया, तो उस देश का तो भैया लंका लग गया। अब लंका लग गया तो उस देश में तो बिजनेस होगा नहीं सही से। अब उस देश में बिजनेस होगा नहीं तो हम जिस कंपनी में इन्वेस्ट करके रखे हैं वह उसी कंपनी के ऊपर, उसी देश के ऊपर निर्भर है। अब दोस्तों होगा क्या कि भैया उस देश से तो पैसा आएगा नहीं, तो कंपनी का जब क्वार्टरली रिजल्ट आएगा तो भैया ख़राब रिजल्ट आएगा, जिसके वजह से उसका शेयर प्राइस गिरने लगेगा। तो यह भी देख लेना है कि कंपनी जिस बिजनेस, जहाँ पे बिजनेस अपना कर रही है, जिस देश में बिजनेस कर रही है, उस देश में कोई गड़बड़ी तो नहीं ना चल रहा है, कहीं लड़ाई वड़ाई का समस्या नहीं ना है, कोई दिक्कत तो नहीं ना है, महंगाई ज़्यादा तो नहीं ना बढ़ रहा है, अगर बढ़ेगा तो दिक्कत हो सकता है। तो यह सब कुछ आपको देखना होता है। लेकिन मेन हाईलाइट आपको देख लीजिए, सेल ग्रोथ देख लीजिए, प्रॉफिट ग्रोथ देख लीजिए, जो कि ओपीएम देख लीजिए, और भी दो तीन मैं वीडियो ला रहा हूँ, उसमें और भी चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। तो हाल फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही था। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और दोस्तों थोड़ा बहुत आप लोग सपोर्ट दिखाइए यार, क्या कर रहे हैं लोग। तो चलिए इस वीडियो में हाल फिलहाल इतना ही था, अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए दोस्तों।